भारत और ब्रिटेन के रिश्तों में किस कदर गर्मजोशी है, ये ब्रिटेन के प्रधानमंत्री David Cameron की मौजूदा भारत यात्रा में हर जगह दिख रही है। वैसे ब्रिटेन के प्रधानमंत्री की इस यात्रा का मकसद भी कहीं ना कहीं यही है कि पहले से मजबूत व्यापारिक रिश्तों को और मजबूत किया जाए। भारत ने ब्रिटेन से कहा है कि वो भारत यूरोपीय संघ व्यापार समझौते को अंजाम तक पहुंचाने में अपनी भूमिका निभाए, तो ब्रिटेन ने भी आश्वासन दिया कि वो भारत में निवेश बढ़ाने के साथ-साथ दोनों देशों के आपसी व्यापार को 2015 तक दोगुना करने के उपाय करेगा।
I have sought Prime Minister David Cameron's support in ensuring an early conclusion of a fair, balanced and forward-looking agreement on trade and investment.
In terms of business uh, and trade, I think we are on track to meet our commitment to double our bilateral trade to £23 billion by 2015. We're excited by the potential of examining with you uh, a corridor of new towns between Bangalore and Mumbai as a special partnership to deliver the infrastructure and growth.
दोनों देशों ने अफगानिस्तान की तरक्की और पुनर्निर्माण में सकारात्मक भूमिका निभाने का फैसला किया है। भारत और ब्रिटेन के बीच हुई प्रतिनिधिमंडल स्तरीय बातचीत में यह भी तय किया गया कि दोनों देश जल्द नागरिक परमाणु करार के लिए बातचीत शुरू करेंगे।
We have also decided to commence negotiations on a bilateral civil nuclear agreement.
यूरोपीय संघ के देशों में ब्रिटेन भारत का सबसे बड़ा साझेदार है और ये बात दोनों देश बखूबी समझते हैं। बातचीत के दौरान David Cameron ने एक बार फिर दोहराया कि न सिर्फ भारत के व्यापारियों को पहुंचने के साथ ही वीजा देने के उपाय पर काम चल रहा है, बल्कि ब्रिटेन में पढ़ाई के लिए आने वालों भारत के छात्रों की संख्या सीमित करने का भी उनका कोई इरादा नहीं है।
With that, we come to the end of this event. Thank you very much.
Sudhakar Das, DD News, Delhi.